सो हेलो एन विलकम गाईज वेलकम टो योरोन चैनल अन्नोन टीचर आज के वीडियो में बात करने वाले हैं यह मैथ्स ट्रिक्स बाइनो मिल थे वरूम ट्रिक का नाम हमारा डोंट नो एक्सपेंशन और आज आपका बिल्कुल भी टाइम वेस्ट नहीं करूंगा फिर भी एक अब इनको कैसे अप्लाइ करना हैं देखेंगे सबसे पहले आप यह समझ लिए कि यहां पर X दिया हुआ है यहां पर A दिया हुआ है यह दोनों एक दूसरे से डिफेरेंस होंगे यहां पर A दिया हुआ है एक दिया होँआ है यह दोनों यहां पर जोनों एक दूसरे से डिफेरेंस होना काफी जयाएं चैसे इनको प्रीक्तिकञा करते हैं तो यह हमारी हो गई n की वेल्यू, n की वेल्यू होगी 23 and total number of terms हमको पता है कितने होते हैं, n plus 1 is equal to 23 plus 1 is equal to 24, उमीद करता हूँ कि यार वीडियो समझ भी आ रही होगी, आपको यहां पर 24 होगा, question number 2 पे चलते हैं अभी question number 2 हम से कह रहा है, 1 plus 2 x plus x square is to power 10 then total number of expansion in terms, so यहां पर आप देखते हो 10 है, तो 10 से आप डिरेक्ट 11 मतलगा देना, यहां पर अगर आप देखोगे तो यह बन रहा है हमारा formula 1 plus x का square and total raise to power 10, अगर अभी आप देखोगे 1 plus x raise to power 20 यह होगे, n is equal to 20 and यहां पर अभी जब total number of terms निकालोगे तो n plus 1 is equal to 21 यह option number b हमारा match कर रहा है तो यह हो जागा हमारा right option यहां पर आप देख लो कि यहां पर तीन term जरूर है, लेकिन तीनों चुकी x के term में हैं, तो यहां पर हम second वाला formula use नहीं कर सकते चलिए next question पर चलते हैं यह next question हमारा 1 plus x cube plus 3x plus 3x square raise to power square total number of terms in expansion यह question हमारा second number question से कुछ match करता हुआ है यहां पर हो जाएगा 1 plus x cube x का whole cube का square यह हो जाएगा हमारा 1 plus x raise to power 6 and total n is equal to हो जाएगा 6 then n plus 1 is equal to 6 plus 1 is equal to 7 so option number यह अगर आप देखोगे तो 7 दिया हुआ यह हो जाएगा हमारा right option question number 4 दिया हुआ है x plus 2y plus 3z raise to power 3 total number of terms in expansion यहां पर अब देखोगे कि n की value 3 है चुकि तीनों terms जो है वो different है n की value 3 दिया है तो यहां पर formula हम यूज कर सकते है n plus 1 n plus 2 upon 2 यहां पर आप देखोगे तो 4 into 5 upon 2 यह हो जाएगा मेरा 10 यहां पर 10 number 10 है हमारा option number a में यह हो जाएगा right option ठीक है चलते question number 5 पर 5 number question दिया हुआ है p plus 2q plus 3s plus 5 r raise to power 3 total number of terms in binomial expression तो मैंने आपको बताया था जब 4 different terms दिया हो तो आपको लगाना है 3 plus 1 3 plus 2 3 plus 3 यह क्या लिखना हम basically n plus 1, n plus 2, n plus 3 upon 6 यहां पर इसको solve करेंगे 4 into 5 into 6 upon 6 यह 6 to 6 cancel होगे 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 20, 20 है हमारा option number D उमिद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगे और वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो लाइक कर देने चैनल पर नहाँ तो सब्सक्राइब भी करके जाना मिलते है नेक्स वीडियो में